हाय गाइस, स्वागत है आपका ᴍꜱ product में। आज हम रोजाना की तरह देखने वाले हैं 5 टॉप गैजेट्स जो कि आपकी डेली लाइफ को इजी बना देंगे। ये गैजेट्स ऑनलाइन मार्केट्स में अवेलेबल हैं। तो गाइस, वीडियो को कीजिए लाइक, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाए। हमारा फर्स्ट गैजेट है मिनिएस्ट मैग्नेटिक स्पीकर। दोस्तों, आज के वक्त में हम ब्लूटूथ स्पीकर से आज़ाद हो चुके हैं, मगर आज भी हमें पोर्शनेबल स्टीरियो का साउंड अनुभव नहीं हो पाता और इसी की कमी को दूर करने के लिए बनाए गए हैं मिनिएस्ट मैग्नेटिक स्पीकर। इस स्पीकर को आप अपने फ़ोन से ब्लूटूथ से कनेक्ट करके जहां मर्जी चाहे वहां अटैच कर सकते हैं। इसका मैग्नेटिक फीचर इसे कहीं पर भी पकड़ बनाने में आसानी करता है। हम इसे किसी भी मेटालिक सरफेस पर लगाकर स्टीरियो का साउंड इफेक्ट आराम से सुनकर मजे ले सकते हैं। सबसे खास बात तो ये है कि आपको इसके साथ एक मेटालिक स्टिकर भी मिलता है। इसे आप मिनिएचर स्पीकर को वहां चिपका सकते हैं जहां पर मेटल्स नहीं होता, जैसे कि kitchen, bathroom, living room, bedroom और लैपटॉप वगैरह कहीं पर भी इसे चिपका सकते हैं। आप अपनी मर्जी से इसे जहां चाहो वहीं चिपकाकर अपने साउंड का मजा ले सकते हो। ये स्पीकर अपना काम हर जगह बखूबी करता है। हमारा अगला प्रोडक्ट है DJI x2। DJI x2 एक पावरफुल एक्शन कैमरा है। इसका एक्शन डिजाइन इसे सबसे ज्यादा खास बनाता है। इसके बाद आप इसे कहीं भी अटैच करके अपने एक्शंस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये 100% पोर्टेबल और अवेलेबल है और ये साथ ही साथ वाटरप्रूफ भी है। इस कैमरा को काफी सोचकर डिजाइन किया गया है। इसकी लेंस 150 एंगल को एक साथ शूट कर सकती है। चलिए अब बात करते हैं इस कैमरा के इंटरनल फीचर्स की। दोस्तों, ये कैमरा 4K 120 FPS के साथ स्मूथ फुटेज देता है और स्टॉप रिकॉर्डिंग टाइम की वजह से खुद ही रिकॉर्डिंग ऑफ भी कर देता है। ये कंटिन्यूसली 3 मिनट तक अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है और हाई FPS में पूरे 5 मिनट तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। ये एक ऐसा कैमरा भी है जिसमें गिम्बल की वजह से कोई शेक आपको देखने को नहीं मिलता। ना कि सिर्फ एक्शंस, आप इस कैमरे से सेल्फीज भी ले सकते हैं, हाई क्वालिटी की वो भी। आप अपने माथे में फिक्स करके आप अपने प्ले को 4K में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। फिर वो वीडियो आपको एक फिल्म की रिकॉर्डिंग से कम नहीं लगेगी। Nano bag 3.0 the ultimate usable shopping bag. दोस्तों, शॉपिंग वर्क करते समय हमें एक चीज़ बहुत खिलती है, शॉपिंग बैग।
जब हम खुद का कैरी बैग ले जाना भूल जाते हैं, फिर चाहे सामान थोड़ा सा हो मगर बैग को खरीदना ही पड़ता है। आज हम आपको ऐसे नैनो बैग के बारे में बताने जा रहे हैं जो कैरी बैग्स को लेकर सारी प्रॉब्लम को दूर कर देगी। ये है नैनो बैग 3.0, जिसका साइज शायद आपकी उंगलियों को जितना होगा, जिससे इसको खोलने पर ये एक बड़ा थैला ही बन जाएगा, जिसमें आप एक या दो नहीं बल्कि 30 kg तक सामान लोड कर सकते हैं। इन एक्सपेंडेबल बैग को आप अपने पॉकेट्स में रख लो तो फिर समझ लीजिए आपको शॉपिंग बैग से छुट्टी मिल गई। इसमें आप अपने सारे शॉपिंग मटेरियल्स को इसके अंदर रख सकते हैं, फिर बार बार महंगे कैरी बैग्स की खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। USB hub with laptop stand. दोस्तों, आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो सारा दिन लैपटॉप में लगे रहते हैं और कहीं ना कहीं आपको इरिटेशन भी होने लगता है, क्योंकि दोस्तों एक जगह पर बैठ बैठ कर सारा दिन काम करना अच्छा नहीं होता और हमें अपने लैपटॉप की पोजीशन को चेंज करने का मन होता है पर हम कर ही नहीं पाते, क्योंकि टेबल की साइज तो बड़ी हो ही नहीं सकती। चार्जिंग के वायर से हमारा पूरा टेबल भर जाता है और सब कुछ बिल्कुल मेस्ड अप लगता है। ऐसे में हमको काम तक करने की इच्छा नहीं होती। दोस्तों, ये देखने में तो बहुत छोटी सी बात लगती है, मगर कहीं ना कहीं वो शख्स जो सारा दिन टेबल पर बैठकर काम करता रहता है, ये उसके लिए बहुत बड़ी समस्या होती है। समस्या है तो समाधान भी होगा। तो दोस्तों, आपके सामने है 13 in 1 USB hub with ergonomic laptop stand. इसके यूज से आप अपने बोरिंग से काम को बेहद ही इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। इसके यूज से आप अपने लैपटॉप को कंफर्टेबल पोज में ला सकते हैं। साथ ही इससे आप अपने 3 डिवाइसेस को चार्ज भी कर सकते हैं। इस गैजेट से हम 3 एडिशनल डिस्प्ले ओपन कर सकते हैं। हमारा लास्ट गैजेट है कैप्सूल टायर पंप। दोस्तों, क्या आपके टायर ने कभी धोखा दिया है? अगर नहीं दिया है तो आप बहुत किस्मत वाले हो। धोखा कितना दर्द देता है, जिस पर बीती है वही समझ सकता है। <laughs> हाँ दोस्तों, हमारे साथ ऐसा भी होता है कि हम अपनी गाड़ी को कहीं पर दूर लेके निकल जाते हैं, फिर पता चलता है कि टायर में हवा ही नहीं है। अगर फिर आपके पास कोई दूसरा टायर है तो फिर कोई दिक्कत की बात नहीं, मगर आपके पास दूसरी फील्ड टायर नहीं है, आपके आसपास भी कोई मैकेनिक शॉप नहीं है, तो भाई साहब बड़ी बुरी तरह फंसने वाले हो आप। अब इस गैजेट के बारे में सुनकर आपको तसल्ली होने वाली है, क्योंकि ये एक चलता फिरता टायर पंप है। इस पंप को आप कहीं भी कैरी कर सकते हैं, क्योंकि ये काफी छोटे साइज में आता है और ये आपकी कार के टायर में कुल 6 मिनट में हवा भर देगा। सिर्फ कार ही नहीं, मोटरसाइकिल, बाइक, साइकिल, हर तरह के टायर्स में आप मिनटों में हवा भर सकते हैं।
इस पंप को चार्ज करना भी बेहद ही आसान है। एक बार ये चार्ज हो जाए तो फिर कई दिनों तक इसे चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ती। इसमें एक टॉर्च लाइट भी मौजूद है, जिसके यूज से आप रात को टॉर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।